साइन्स और टेक्नोलोजी की दुन्या में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में कुछ ऐसी टेक्नोलोजिस के बारे में जानेंगे जो हमें 2050 तक दिखने को मिलेगी ये टेक्नोलोजी आपके दिमाग को हिला कर रख देगी साल 2050 तक कई सारी नौकरिया खत्म हो जाएगी क्यूंकि तब तक इंसानों की जगा इंटेलिजेंट रोबोट्स ले लेंगे ये रोबोट घर का खाना बनाने से लेकर होटल के वेटर तक सभी काम यही करेंगे यहां तक ये रोबोट डॉक्टर को भी रिप्लेस कर देंगे जहां हमारा इलाज और सरजरी भी ये रोबोट्स ही करेंगे 2050 तक हर एक बीमारी का इलाज संभव हो पाएगा इन रोबोट्स को लोग अपनी जरुरतों को पूरा करने के लिए भी इस्तिमाल करेंगे यानि इन रोबोट्स के साथ लोग सारीरिक संबन भी बना सकेंगे इतना ही नहीं 2050 तक लोग रोबोट्स साधी भी कर सकेंगे इन रोबोट्स को अपना जीवन साथी बना कर उसके साथ जीवन बिताने लगेंगे साल 2050 तक चारो तरफ सड़कों पर सेल्फ ड्रैविंग कारे ही दोड़ेगी जिसकी वज़े से दुरगटना है बहुत कम हो जाएगी एक इसारा करते ही ये कार पार्किंग से निकल कर आपके पास बहुत जाएगी आज के समय में विज्ञान इतना ज़्यादा तरक्की कर चुका है कि हर चीज का ट्रांस्प्लांट संभव है और किसी भी तरक्की कृतिम अंगों को भी इंसानी सरीर में जोड़ा जा सकता है हाली में एक यूटूबर जैकपॉन ने अपने हाथों में 3 लाख डॉलर खर्च करके अपने हाथों में रोबोटिक व्लॉक कैमरा लगवाए है जो मुठी को बंद करते ही आटोमेटिक ओपन हो जाता है इसका इस्तिमाल करके आप कहीं भी चलते फिरते वीडियो और फोटो ले सकते है अब इससे आप अंदाजा लगा ही सकते हैं कि आने वाले समय में और क्या-क्या बदलाओ देखने को मिलेगा Tesla Company के Founder Elon Musk ने एक Neuralink की सुरुवात की है जिसमें वो इंसानों के दिमाग में एक चिप लगाएंगे इसके जरिये इंसानी दिमाग को कंप्यूटर द्वारा पढ़ा जा सकेगा साल 2050 तक कई सारे Smart City हो चुके होंगे जो बहुत सारी सुधाएं और टेक्नोलोजी से लेस होगा गाउं-गाउं में इंटरनेट की सुधाएं होगी फ्रूचर में हमें मुबाइल फोन में भी बहुत बड़ा बदलाओ देखने को मिलेगा 2050 तक हमें इस तरह के मुबाइल फोन और लैप्टॉप देखने को मिलेगे जो पूरी तरह से ट्रांस्पिरेंट होगी इसके आर पार देख सकेंगे 2050 तक हमें Smart Newspaper जैसे टेक्नोलोजी भी देखने को मिलेगी आज के समय में Newspaper को एक बार पढ़ने के बाद हम उसे फेक देते हैं या रद्दी के भाव में चला जाता है लेकिन साल 2050 तक बाकी चीजों के साथ साथ हमारा Newspaper भी एडवांस हो जाएगा इस Newspaper को आपको फेकने या रद्दी में बेचने की जरूरत नहीं पड़ेगी ये एक ही Newspaper होगी जो रोज सुबह अपडेट हो जाएगी ये पूरी तरह से डिजीटल होगी इसमें वीडियो भी प्ले कर सकेंगे इन सब के बहुजूद भी आप इसे फोल्ड करके रख सकते हैं तो दोस्तों ये है साल 2050 तक आने वाली एडवांस टेकनोलोजी आपको इन में से कौन सी टेकनोलोजी सबसे अच्ची लगी कमेंट में जरूर बताएं और अगर आप इस वीडियो का दूसरा पार्ट भी देखना चाहते हैं तो कमेंट बाक्स में पार्ट टू जरूर लिखें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए वीडियो के निचे दिये लाल बेटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद